दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 ध्यानपूर्वक देखना। इस क्वेश्चन में अच्छा इसलिए है क्योंकि यहां पर ऑफ लगा है, ऑफ लगने से ये साथ में हो गया। बाकी आपको हमारा नियम ही फॉलो, फॉलो करना है। जैसे यहां लिखा दो बटा तीन ऐसे, ये दोनों साथ रहेंगे, डिवीजन है तो रिवर्स कर दोगे तो 10 ऊपर जाएगा, 9 ऊपर जाएगा, नीचे हो जाएगा तीन गुणे चार। बस ये पहली लाइन लिखना सीखो, माइनस का फोर बाई फाइव ऐसे, 9 और एक दस, दस बटा नौ और रिवर्स हो जाएगा पंद्रह बटा आठ, फिर उसके बाद तीन बटा चार ऐसे रिवर्स हो जाएगा 2। ये लाइन अगर आपने लिखना सीख लिया, इस पैटर्न के क्वेश्चन आपसे ऑटोमेटिक सॉल्व होंगे। याद रहे हम लोग करते क्या हैं, in general A divide by B लिखा होता है तो हम रिवर्स करके मल्टीप्लाई करते हैं, और दूसरा अगर ए डिवीजन में बी ऑफ समथिंग ए लिखा मान लो, तो ए दोनों चीजें नीचे आ जाती है। बस इसी रूल को फॉलो करते हुए क्वेश्चन को मोहब्बत से करते हैं। 9 से ये 9 बार, ये 20 हुआ, ये 4 यानी 5 आया, ऐसे काटो मगर प्यार से। 5 से ये गया 3 बार, 3 से ये 3 बार गया, 4 से ये 2 बार में गया, दस बटा छः यानी ये समाज पांच बटा तीन इसे भी बोलता है, 2 यानी तीन बटा दो। एक प्यारा सा LCM 6 लिया, प्यारा सा LCM 6 लिया, छह पंचे तीस हो गया, पांच दूना दस हो गया, तीन त्रिका नौ, यानी twenty nine by six is the right answer. कैसा लग रहा है ये आंसर? बोलो मगर प्यार से। सभी लोग संयम रखिएगा और इन क्वेश्चनों को अच्छे से सीखिएगा। चलिए 21 के बाद 22 नंबर क्वेश्चन। प्यारे दोस्तों ट्राई करो। अब देखो इस क्वेश्चन में अच्छा क्या है उसको समझो। ये देखो ये ऑफ लगा है यानी ये दोनों ऑफ लगा है यानी ये दोनों साथ रहेंगे, ये दोनों साथ रहेंगे। और दूसरी बात क्या है कि यहां डिवीजन लगा है यानी ये पूरा एक साथ है, इस पे भी हमें फोकस करना होगा। तो कभी-कभी क्या है कि आप डिवाइड का सिंबल रखकर एक आध स्टेप के बाद खेलो। जैसे इस क्वेश्चन में 7 डिवीजन ऐसे रखा, अभी ऐसे ही रहने देंगे, हम नीचे नहीं ला रहे वरना ज्यादा में कंफ्यूजन होता है। अभी ऐसे रखा पांच प्लस एक।
डिवीजन में है तो ये वन बाई टू माइनस ऐसे, उसके बाद करली ब्रैकेट ऐसे, फोर ऐसे, अंदर गए तो देखो चार ऑफ टू सीधे आप आठ लिख सकते हो, चार दूना आठ डिवाइड बाय चार, ये ब्रैकेट वाला सॉल्व भी हो गया। अब ये पांच ऐसे, पांच ऑफ दो तो नीचे दस आया, बोलो हाँ, तो ये ऐसे बंद हो गया और ये ऐसे लग गया। दोस्तों पेशेंस रखो, पेशेंस। अभी सात इतने ऐसे रहने दो, डिवीजन ऐसे रहने दो। अब यहां कोई मुद्दा नहीं बन रहा है। इसे समाज दो के नाम से जानता है, इसे समाज एक बटा दो के नाम से, और ये हो गया। आप ये वैल्यू को देखोगे तो ग्यारह बटा दो आ गई, चार दो छह साढ़े छह यानी तेरह बटा दो हो गया। अगर हम इन दोनों का अंतर देखें तो माइनस का वन हो गया, यानी ये पूरे का सोल्यूशन माइनस वन, सात में माइनस वन से भाग दोगे माइनस का सात आएगा। याद रहे, जितना अच्छा आप बोर्डमास को कर लोगे उतना अच्छा आपको सीखने को मिलेगा। बोलो हाँ, हर एक चीज को बेहतर सिखाया जाएगा, बेहतर समझाया जाएगा। सीखो मगर प्यार से। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23 प्यार से सीखिए। दोस्तों यहां एक चीज को जानिए, हमारा मेन उद्देश्य सिक्स ऑफ टू ये हो गया, फोर ऑफ वन बाई फोर ये हो गया। यानी सावधान रहे इस क्वेश्चन में, क्योंकि एक माइनर सी मिस्टेक से आंसर गलत हो जाएगा। धैर्यपूर्वक देखना, सारा खेल है पहली लाइन लिखना। वन माइनस थ्री ऐसे, ये दोनों साथ रहेंगे, यानी one upon six into two हो गया। चाहो तो बारह आप डायरेक्ट लिख सकते हो, चार ऐसे, फिर डिवीजन में वो दोनों साथ रहेंगे तो चार गुणे एक बटा चार वो ऐसे रहेगा, ठीक है। और देखो देखो मेरे दोस्तों, उसके बाद भी डिवीजन है तो ये वन बाई एट ऐसे आएगा, फिर प्लस लगा है फोर इंटू एट, और जो डिवीजन में वन बाई फोर है वो ऊपर चला जाएगा चार, नीचे आ जाएगा वन बाई एट। बस यही लाइन मेन है, धैर्यपूर्वक हर एक बंदा सीखे। कहते हैं चार से चार गया, चार से ये दो बार में गया, तीन से ये भी दो बार में गया, आठ से आठ गया, ऐसे खूब सारा चला गया।
देखा जाए एक में से, अब ये एक बटा चार है, एक में से एक बटा चार गया तो ये समाज इसे तीन बटा चार कहेगा, इसे एक बटा दो कहेगा और इसे सोलह कहेगा। पेशेंस रख के सॉल्व करो। चार एज ए एलसीएम हो गया, तीन ऐसे हो गया, दो ऐसे, सोलह गुणे चार चौसठ हो गया, यानी sixty nine by four answer आ गया। निगेटिव नहीं पॉजिटिव आएगा, यानी तेईस का आंसर सिक्सटी नाइन बाई फोर आएगा। याद रहे, कॉन्सेप्ट इज द पावर. धीरे धीरे पढ़ते जाइए, हर एक चीज को सीखते हैं, हर एक चीज को सीखते जाइए। तेईस के बाद चौबीस नंबर क्वेश्चन। देशवासियों, जब हम इस क्वेश्चन को बनाएंगे तो कैसे, देखिए सारा खेल है इस ऑफ को समझना। ये चार ऑफ टू है, ये फोर ऑफ टू है, ये दोनों साथ रहेंगे, इनमें खेला मत करना, अन्यथा आंसर गलत हो जाएगा। इस बार माइनस सात ऐसे है, डिवीजन ऐसे ही लगा रहने दो। अभी पांच प्लस वन बाई टू हो जाएगा ये, बोलो हाँ, माइनस ऐसे ही, चार ऐसे ही, चार ऑफ टू आठ हो गया, आठ डिवाइड बाय चार तो दो ही लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। और ये चार, चार दूना आठ से डिवाइड, यानी एक बटा दो हो गया। दोस्तों धैर्य पूर्वक देखो, थोड़ी देर पहले भी ऐसे ही आया था। ये हमारा हो गया ग्यारह बटा दो, चार दो छह, साढ़े छह को तेरह बटा दो कहते हैं। यहां माइनस सिंबल है, यानी इससे सॉल्व होके माइनस वन आएगा। इस पूरे की वैल्यू माइनस वन होगी। बाहर माइनस का सेवन है, डिवीजन में माइनस वन है, यानी seven is the right answer. सावधान रहें, सतर्क रहें और मोहब्बत से सॉल्व करते रहें। इस क्वेश्चन का आंसर सात आएगा। चलिए प्यार से पढ़िए, हर चीज को सिखाया जा रहेगा। चौबीस के बाद पच्चीस नंबर क्वेश्चन। दोस्तों, दोस्तों एक एक बात को समझना, the value of this one, इसका मान निकालना। इसमें आप देखोगे तो ये चीज यहां लिखी है, पहले बोलो हाँ, यानी यहां ऑफ लिखा है। अब दोस्तों एक बात को समझना, दो बटा तीन ऐसे, ये दोनों साथ रहेंगे यानी रिवर्स हो जाएंगे ऊपर, यानी दस गुणे नौ ऊपर, तीन गुणे चार ऐसे।
बिल्कुल सावधान रहिए। माइनस का चार बटा पांच ऐसे, एक सही एक बटा नौ को ये दस बटा नौ कहते हैं, रिवर्स हो जाएगा तो पंद्रह बटा आठ ऐसे हो जाएगा। माइनस का तीन बटा चार ऐसे, तीन बटा चार और डिवीजन है तो रिवर्स कर दोगे तो दो ऐसे। यहां पर काटते समय सावधानी रखिए। तीन तीन नौ, ये बीस में चार गया यानी ये पांच आया। यहां देखिए पांच से गया, पांच से ये तीन बार, तीन से ये तीन बार गया, चार से ये दो बार में गया, दस बटा छह यानी ये समाज इसे पांच बटा तीन ही बोलेगा। माइनस में तीन बटा चार है और ये हो गया तीन बटा दो। सावधान रहें, एक प्यारा सा एलसीएम ले बारह, बारह पंचे साठ हो गया और यहां चार पांच चौका बीस हो गया, तीन तीन त्रिका नौ हो गया और यहां छह त्रिक अठारह हो गया। दोस्तों दोस्तों देखा ये जाए इन दोनों का योग 78 हो जाएगा। 60 और 18 का योग 78 माइनस का 29 बाई 12 हो जाएगा। देखा जाए 18 में से 9 गया एक, 18 में से 9 गया 9 आया, 6 में से 2 गया 4 आएगा, यानी उनचास बटा बारह यही उत्तर हमारा। The right answer of this question, question number 25 का आंसर उनचास बटा बारह। बोडमास एक ऐसी चीज है जिसे आप प्यार से डेली बेसिस पे थोड़ा थोड़ा करके सीखेंगे तो आपको खुशी मिलेगी, ठीक है। और चीजों को बेहतर सीखिए, हर एक चीज को सीखिए, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। याद रहे इसका आंसर निकालिए मगर प्यार से। कहता है three is to one by three division में two is to one by. अब देखो यहां पर याद रखना, यहां ऑफ लगा है यानी ये दोनों साथ में रहेंगे, बाकी आपका वही बोर्ड मास है जो आप बचपन से पढ़ रहे हो। तीन त्रिका नौ और एक दस यानी दस बटा तीन ऐसे लिखोगे। अब यहां इसका मतलब दो दूना चार एक पांच यानी पांच बटा दो और पांच तीन आठ, आठ बटा पांच, तो ये रिवर्स होके लिखा जाएगा क्योंकि डिवीजन लगा हुआ है तो रिवर्स हो जाएगा। दो गुणा पांच ऊपर आएगा, नीचे दो गुणा आठ आएगा। ये बात समझ गए, यही क्वेश्चन की खासियत है। उसके बाद कोई दिक्कत नहीं, तीन बटा आठ ऐसे लिखिए, एक बटा सात ऐसे लिखिए, चार तीन सात, सात बटा चार। मेरे मासूम से दोस्तों अब खेलो यानी कट्टा पिट्टी करते हैं।
एक चीज समझना, पांच बटा आठ, यहां कुछ मिस्टेक हुई, दो और पांच ऊपर गया, नीचे पांच और आठ आएगा। सावधान बिल्कुल रहकर आंसर निकालते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए अब ध्यान देना, इस पांच से ये पांच गया, दो से ये चार बार में गया, बोलो हाँ, ऊपर दस नीचे बारह, यानी पांच बटा छह हो गया, क्योंकि दस बटा बारह पांच बटा छह। बिल्कुल सावधान रहिए, सात से सात गया, ये हो जाएगा पांच बटा आठ हो जाएगा, दो इधर जाएगा पांच बटा आठ, एलसीएम लोगे जो कि चौबीस आएगा, छह से चार बार पांच चौका बीस हो गया, आठ से तीन बार पांच त्याए पंद्रह हो गया। ये समाज पैंतीस बटा चौबीस बोलेगा। सभी लोग ट्राई करो और प्रॉपर आंसर बताओ, क्या पैंतीस बटा चौबीस आ रहा है कि नहीं? बोलो बोलो, टेल टेल। बढ़िया से सीखिए, आंसर को बढ़िया से पढ़िए, हर चीज पढ़ाएंगे धीरे धीरे। छब्बीस के बाद सत्ताईस नंबर, एक प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने। ऐसे क्वेश्चन बच्चों से बहुत गलत होते हैं। हिंट आपके सामने है, ये दोनों साथ रहेंगे, ये दोनों नहीं, ये दोनों साथ रहेंगे। मेरा मानना है कि इस क्वेश्चन में अभी जो ये डिवीजन का सिंबल है इसको रखना, पहले एक चल्ला ब्रैकेट करके ही कर लो, वरना आपसे गलत हो जाएगा। पांच चौका बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटा चार ऐसे लिख दो। अब देखो ये चीज हमारी रिवर्स जाएगी तो सात दो ऊपर जाएगा, सात दो ऊपर जाएगा तो सात दूनी चौदह ऊपर हो गया और तीन इक्कम तीन नीचे हो गया। ये बात याद रखना, ऐसे लिख दो, अभी डिवीजन ऐसे लगा लो। बोलो बोलो, टेल टेल, ठीक है, पेशेंस से ही सॉल्व होगा। चलिए डिवीजन ऐसे रखा हमने। फिर देखो पांच से ही एक बटा नौ यानी नौ पना पैंतालीस और एक छियालीस, नौ पना पैंतालीस और एक छियालीस बटा नौ ऐसे हो गया। आठ सत्ते छप्पन और छप्पन और सात, छप्पन और सात तिरसठ बटा आठ हो गया। डिवीजन लगाए तो समझ रहे होगे, बीस ऊपर जाएगा, नौ गुणे बीस एक सौ अस्सी, ये वन एटी नाइन ऐसे हो जाएगा। ब्रैकेट बंद, क्योंकि इसी के साथ अभी खेला है, ग्यारह बटा बारह ऐसे लिखो, माइनस सिंबल पांच ऐसे, ये वैसे भी एक ही हो जाएगा तो पांच ही लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ये पहली लाइन है, पेशेंस रखना, भावनाओं में बहे तो आंसर गलत होगा। तीन से ये सात बार में जाएगा और ये सात बार में और ये दो बार में, सात सत्ते उनचास बटा दो। अब एक चीज देखो, डिवीजन इसमें काम आएगा, ये पूरा का पूरा डिवीजन में, तो इसको पहले सॉल्व कर लो तभी कुछ कर पाओगे। कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तिरसठ से ये तीन बार में गया, तिरसठ से ये तीन बार में गया, चार से ये दो बार में गया और ये पांच बार में गया। ये जो नीचे हो गया दो तीन और ऊपर पांच, इसका एलसीएम ले लो, नौ और छह का एलसीएम अठारह होता है, यानी इसके अभी चलो डिवीजन रखते हैं, इसका एलसीएम अठारह आया, बहुत सतर्क रहना, छियालीस दूना बानवे हो गया, छह से तीन तो पांच त्याए पंद्रह हो गया, सावधान रहें, सतर्क रहें, और ग्यारह बटा बारह अभी रहेगा, माइनस का पांच। मेरे मासूम से दोस्तों उनचास बटा दो ऐसी लिखिए, बारह में से पांच गया सात आया, बारह में से पांच गया सात आया और आठ ये सेवेंटी सेवन हो गया, सेवेंटी सेवन हो गया, सेवेंटी सेवन बाई एटीन ये हुआ, डिवीजन यहां लगा हुआ है, ग्यारह बटा बारह ऐसे। अब ये नहीं कि तुम गुणा ही कर दो, गलत हो जाएगा अभी, हाँ दया ध्यान रखना। अब रिवर्स हो जाएगा तो ये अट्ठारह बटा सतहत्तर नीचे हो जाएगा और गुणा ऊपर रहेगा क्योंकि बोर्ड मास को फॉलो करेंगे, माइनस का बारह। इसीलिए ये क्वेश्चन अच्छा है, सावधानी हटी खीर पूरी बटी, बिल्कुल। इससे ये सात बार में गया, सात से ये सात बार में गया। उसके बाद आप देखो अट्ठारह, छह से ये तीन बार में गया, छह से ये दो बार में गया, कुछ ना कुछ मैटर हो गया क्योंकि इक्कीस बटा चार माइनस पांच, कुछ तो गलत हुआ। पेशेंस रखेंगे, उसको समझेंगे कहां मिस्टेक हो गई हमसे, क्योंकि ज्यादा भावनाओं में बहते। एक सेकंड, इक्कीस बटा चार डिवीजन, फिर।
यहां काटने में ही हमें लग रहा है कुछ गड़बड़ हुआ है, पेशेंस रखेंगे। उनचास बटा दो, अट्ठारह बटा सतहत्तर और ग्यारह बटा, ओहो ओहो ओहो, ये नीचे इक्कीस है, ये इक्कीस है और यहां हम बारह बारह झोंके आ रहे हैं, बस यही मिस्टेक है, समझ गए। यानी देखिए हम जो लिख रहे थे उसी में मिस्टेक था। देखो ऐसा ही होता है, एक माइनर सी मिस्टेक, इक्कीस इक्कीस और इक्कीस। ये कहो कि हमने अभी आंसर नहीं लिखा, वरना अभी मेरे साथ खेला होता। सब सही था, एक्चुअल में क्वेश्चन ही मैंने गलत उतारा और आपका कमेंट हमने बाद में देखा। मेरे मासूम से दोस्तों, अब ये सब सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब कट्टा पिट्टी कर लें, ग्यारह से ये सात बार में गया, सात से ये सात बार में गया, सात से सात से ये तीन बार में गया, तीन दूना छह, अठारह में भाग दोगे तो आएगा तीन और माइनस का पांच, यानी आंसर आएगा माइनस का दो। यही इसका आंसर है। पूरी कैलकुलेशन सही थी, सिर्फ इक्कीस को बारह लिखकर कर रहे थे तो उस हिसाब से हमारा आंसर आ रहा था, यानी कॉन्सेप्ट हमारा पूरा सही था। अरे कमेंट पढ़ लिया मेरे देवता, तभी तो सही किया, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट हमारा पूरा सही था, बस एक माइनर सी मिस्टेक हो गई क्वेश्चन को लिखने में। मैंने कई बार बताया कि इधर हमें चमकता है तो आगे का पीछे दिख जाता है कभी-कभी, क्योंकि इधर लाइटिंग पड़ती है, वो आपको नजर नहीं आएगा, यही सत्य है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कहता है, अब यहां समझना दोस्तों, यहां पर यह समझना, ये दोनों साथ में रहेंगे, ये दोनों साथ में रहेंगे। बड़े पेशेंस से समझना पड़ेगा।
चालीस ऐसे लिखो, माइनस यहां ऊपर में कोई दिक्कत नहीं ना नीचे में दिक्कत, क्योंकि कहीं डिवीजन का सिंबल नहीं नजर आ रहा है, तो आप कुछ भी जोक दो कोई दिक्कत नहीं है। डिवीजन होता तो कष्ट होता, डिवीजन कहीं है नहीं तो किस बात का कष्ट। चौंतीस में छह गया तो अट्ठाईस आया। कट्टा पिट्टी करते हैं, लाइव कट्टा पिट्टी। चार से ये जाएगा आठ चौक बत्तीस, चार से ये जाएगा सात बार। चालीस में आठ त्रिका चौबीस घटाओगे तो ऊपर सोलह आएगा, और सैंतीस में इक्कीस घटाओगे तो नीचे भी सोलह आएगा, यानी one is the right answer. अट्ठाईस का आंसर वन आएगा, वन आएगा, वन आएगा, बोलो हाँ। एक और प्यारा क्वेश्चन आपके सामने प्यारे दोस्तों, यहां पर आपको बता दें चारों ऑप्शंस गलत हो जाएंगे क्योंकि यहां स्टार लगा है। स्टार का अर्थ यह है कि चारों ऑप्शंस आपके मैच नहीं करेंगे। बात समझ में आ रही है कि नहीं? जो कि ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चन होते हैं। चलिए दोस्तों, सब पढ़ाएंगे मगर प्यार से। तो कहता है student was asked to find the value of this one, his answer was two by nine. What is the difference between the his answer and the correct answer? पहले हम करेक्ट आंसर निकालें, फिर दो बटा नौ से अंतर, वही हमारा डिफरेंस ये होगा। क्वेश्चन को बड़े प्यार से करना पड़ेगा, एक माइनर सी मिस्टेक क्वेश्चन गलत। चलिए कुछ चीजों को करते चलेंगे। चार बटा नौ ऐसे लिखेंगे, सावधान रहें, डिवीजन लगा हुआ है तो ये वन अपॉन में आ गया, तीन बटा पांच, फिर डिवीजन लगाए तो रिवर्स कर दो, दो बटा तीन, और यहां पर ये नौ बटा पच्चीस। बिल्कुल सावधान रहना, अन्यथा आंसर गलत होगा। इनटू पहली लाइन मेन है, सभी जानते हैं। फिर ऊपर लिखा है दो बटा तीन ऑफ चार बटा नौ, तो कोई दिक्कत नहीं है, दो गुणा चार तीन बटा नौ लिख सकते हो क्योंकि ऑफ पहले है, डिवीजन उसके बाद है, तो वो रिवर्स में जाएगा पूरा का पूरा क्योंकि ब्रैकेट भी लगा है। तीन गुणे तीन बटा पांच चार बटा पांच, एक एक ब्रैकेट को सॉल्व करना पड़ेगा। नीचे आ गए दो बटा तीन, ये ऑफ लगा है, ये पूरा साथ में रहेगा, यानी चार गुणे छह ऊपर जाएगा, तीन गुणे पांच।
दोस्तों सावधान रहे, सतर्क रहे। कट्टा पिट्टी देखिए लाइव, 9 से 9 गया, 3 से 3 गया, 5 से ये 5 बार में गया, 2 से ये 2 बार में गया, यानी इस पूरे ब्रैकेट की वैल्यू 2/5। बिल्कुल सावधान रहना, खेला होगा क्योंकि ज्यादा कट्टा पिट्टी में खेला हो जाता है। समझो 4 से ये 4 गया, बाकी कुछ भी नजर नहीं आ रहा, कटता हुआ हमें तो नजर नहीं आ रहा। तो ये 5 का 25 ऊपर चला जाएगा, 5 का 25 ऊपर चला जाएगा, यानी 25 गुणे 2 ऊपर हो जाएगा, नीचे आएगा 3 into nine into three into three. ये 1 अपॉन में है, मतलब this upon this, तो ये रिवर्स में जाएगा, यानी 3 इंटू थ्री इंटू फाइव ऊपर जाएगा और 2 इंटू फोर इंटू सिक्स नीचे आएगा। मेरे प्यारे देशवासियों, इस लाइन को ही कट्टा पिट्टी करना है, समझो। ये 3 से ये 2 3 गए, ये 2 से ये 2 गया, इस 5 से ये 5 गया, 2 से ये 2 बार में गया और कुछ भी कट नहीं रहा, यानी ऊपर 25 हो गया, नीचे 27 गुणे 12 हो गया, 27 गुणे 12, बारह सत्ते चौरासी, 3 हासिल, बारह बारह दूनी चौबीस और 3 नहीं, बा-, बारह सत्ते चौरासी, 8 हासिल, बारह दूनी चौबीस और 8 32, यानी इस पूरे वैल्यू की वैल्यू पच्चीस अपॉन तीन सौ चौबीस आ गया। ये सही है का मान निकालने के लिए कहा गया, उसका उत्तर 2/9 था, उसके उत्तर और सही उत्तर में अंतर क्या है? सही उत्तर ये पच्चीस बटा तीन सौ चौबीस है। अंतर का मतलब आप समझ रहे होंगे डिफरेंस होता है, चाहे दो या पॉजिटिव या निगेटिव कुछ भी समझ लो आप, ऐसे कर लो, इन दोनों का अंतर निकालना होगा। देखते हैं क्या मैच करता है। 324 ऐसे ही रहेगा, 9 से भाग दोगे तो 9 से भाग दोगे तो 9 से ही जाएगा 3 बार में, 9 त्रिका सत्ताईस, छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर, बहत्तर माइनस पच्चीस सात, फोर्टी सेवन अपॉन तीन सौ चौबीस। कोई भी ऑप्शंस मैच नहीं कर रहा है, that's why इस क्वेश्चन का आंसर स्टार होगा, स्टार यानी एस्ट्रिक प्रश्न में होगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा, हर चीज सिखाया जाएगा धीरे धीरे। अच्छा लगा क्वेश्चन पहले बोलो हाँ। 29 के बाद 30 नंबर क्वेश्चन।
दोस्तों मोहब्बत से पढ़िए, मोहब्बत से, अब आपको खुशी मिलेगी। यहां आठ ऑफ चार और चार ऑफ दो ये साथ में रहेंगे, और सावधानी इसलिए रखनी होगी कि यहां जो डिवीजन है वो इस पूरे के लिए है, ये भी सावधानी रखनी होगी। यानी एक लाइन लिखना सीख लो वरना खेला हो जाएगा। नौ में से चार गया पांच आएगा, डिवीजन ऐसे ही रखो, करली लगा लो, क्योंकि आठ, आठ ऑफ चार, आठ चौका बत्तीस हो गया, चार ऐसे, चार दूना आठ ऐसे हो जाएगा। बहुत पेशेंस से सॉल्व कीजिए, क्योंकि गलत करने से अच्छा पेशेंस होना चाहिए। एक बटा चार, एक बटा दो, यानी समाज इस वाइट वाले को तीन बटा चार कहेगा। बाहर डिवीजन लगा है, अब कोई दिक्कत नहीं, पांच ऐसे कर लो, डिवीजन लगा है तो रिवर्स मार दो, चार बटा तीन, तीन से ये तीन बार में गया, पांच चौका बीस त्याए साठ, यानी इसका आंसर साठ आएगा। प्यारे दोस्तों बढ़िया से आप सीख रहे होंगे, धीरे धीरे आप पढ़ रहे होंगे, हर चीज पढ़ाया जाएगा। इकतीस नंबर बड़ा प्यारा क्वेश्चन है और खेलेगा हमारे साथ। जी हाँ, ये चार ऐसे ऑफ ये इसके लिए लगा और ऑफ यहां लगा, यानी पहली लाइन में बिल्कुल सावधानी रखनी है, अन्यथा खेला हो जाएगा। देखो पांच ऐसे माइनस दो ऐसे प्लस तीन ऐसे, ब्रैकेट में, ब्रैकेट में आप चाहो तो दो, दो गुणा दो होता है चार प्लस पांच ऐसे कर लो, माइनस पांच ऐसे है और इसी के नीचे पांच है, पूरे के नीचे पांच नहीं है क्योंकि ब्रैकेट में है। अब नीचे आओ, चार गुणे चार ऐसे, अब डिवीजन है तो इंटू कर दो वन बाई, अब ऑफ के साथ है तो ये पूरा सात चलेगा, इधर उधर भटकेगा नहीं, साथ ही चलेगा। चार प्लस चार फिर डिवीजन है और दोनों साथ ही आएंगे। हल्का सा आप मिस्टेक करोगे ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा तुरंत ही, क्योंकि अच्छी क्वेश्चन है, समझे नहीं, कोई पढ़ाता ही नहीं इनको। <laughs> और क्या सोचो तो पांच दो सात हो गया, सात में चार गया तीन, तीन त्रिका नौ, दो ग्यारह, ग्यारह में से पांच गया, ग्यारह में से पांच गया, तीन त्रिका नौ, दो ग्यारह, ग्यारह में से पांच गया, छह बटा पांच हो गया, छह बटा पांच।
पच्चीस में से छह गया, उन्नीस बटा पांच हो गया, यानी ऊपर उन्नीस आएगा नीचे पांच आएगा। ये तो ऊपर की वैल्यू हो गई। क्या इस वैल्यू में किसी को कोई कष्ट? खुल के बोलो, खुल के बोलो कि सर हमें कष्ट है, नहीं होना चाहिए। अब यहां कट्टा पिट्टी करते हैं, कट्टा पिट्टी क्या, चार से चार गया, बहुत पेशेंस, चार से चार गया। ये जो नीचे लिखा है चार चौको सोलह एक सत्रह, यानी ये इसकी वैल्यू सत्रह बटा चार। पहले समझो, इसके ऊपर ये वन लगा है और इसके ऊपर वैल्यू है, यानी ये पूरा रिवर्स होके जो ये ऐसी है, ये सत्रह बटा चार, अच्छा एक सेकंड, सत्रह बटा चार सीधे ऊपर चला जाएगा। इसका ये चार आगे का कट नहीं रहा है, कुछ ज्यादा ही चार तो नहीं लिख दिए। चार गुणे चार डिवीजन में वन बाई चार ब्रैकेट में चार प्लस चार की बारह, सही लिखा मैंने, ठीक है सही लिखा। दोस्तों बिल्कुल सावधान रहेंगे, क्योंकि हम जानते हैं एक माइनर सी मिस्टेक और हमारा आंसर क्या गलत। ये सत्रह बटा चार ये ऊपर चला जाएगा और ये एक चार जो है वो नीचे आएगा, ठीक है, ये चार नीचे आएगा, ये वाला। देखा ये जाए उन्नीस गुणे सत्रह, अठारह का तीन सौ चौबीस माइनस एक तीन सौ तेईस हो जाएगा, बीस चौका अस्सी हो जाएगा, यानी चार सही तीन बटा अस्सी आंसर आएगा। यही इसका राइट आंसर है। कैसा लगा ये क्वेश्चन कमेंट करके बताइए, ठीक है। बहुत मोहब्बत से पढ़िए, बहुत मोहब्बत से। चलिए इकतीस के बाद बत्तीस नंबर क्वेश्चन। प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों कहता है the value of this one, इसका मान बताइए। दोस्तों ये चीज आप देख रहे होंगे, इसे सॉल्व करना है, यानी छप्पन ऐसे होगा, दो ऑफ तीन ये साथ ही रहेगा, हमें कोई कष्ट नहीं, इंटू सत्ताईस माइनस का आठ ऐसे, नीचे आ गए पंद्रह ऐसे रहेगा, तीन ऑफ, अब देखो उनतीस में से चौदह गया तो कितना आएगा, पंद्रह आएगा।
मेरे देवताओं प्यार से सीखिए, प्यार से। पांच से ये तीन बार में गया, तीन से ये नौ बार में गया, तो ऊपर हो गया छप्पन प्लस अठारह माइनस का आठ, पंद्रह में से नौ गया, नीचे आएगा छह, ऊपर हो गया सिक्सटी सिक्स बटा छह, आंसर आएगा ग्यारह। यही इसका आंसर, यानी बत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर ग्यारह आएगा। बोलो हाँ। बत्तीस के बाद तैतीस नंबर क्वेश्चन, कैलकुलेटिव क्वेश्चन हमारे समाज का, हल्का सा पेशेंस रखना बन जाएगा। इसमें चाहो तो आप थोड़ा सा कट्टा पिट्टी यही कर सकते हो। पांच से ये ग्यारह बार में गया, पहले बोलो हाँ, ये सेवेंटी सेवन में सात गया सत्तर, तो सत्रह पॉइंट थ्री फाइव में सत्तर जोड़ दो तो सीधी सी बात है ऊपर की वैल्यू तो एटी सेवन पॉइंट थ्री फाइव हो गया। बढ़िया से समझो हमारी कैलकुलेशन को। पांच से गया ग्यारह, ग्यारह गुणे सात सतहत्तर में से सात गया सत्तर, और इसमें ये जोड़ा तो ये, अब नीचे वाली की कैलकुलेशन करना पड़ेगा। यहां पर भी दिमाग लगाएंगे तो आपको खुशी मिलेगी। पहली बात तो ये देखो, चलो इस लाइन को यहां लिखते हैं, बयालीस डिवीजन में है तो वन बाई सिक्स ऐसे आएगा, एट पॉइंट थ्री फाइव ऐसे आएगा। यहां माइनस सिंबल है, तीन बटा सात ऐसे, पांच दूना दस, तीन ऊपर हो गया तीन बटा पंद्रह, नहीं सात बटा पंद्रह हो जाएगा। इस ब्रैकेट को हमने डायरेक्ट सॉल्व कर दिया, पांच दूना दस, तीन गया सात बटा पंद्रह प्लस दो सौ इक्यानवे ऐसे, अस्सी में आठ से भाग दोगे तो ये दस आएगा। बिल्कुल सावधान रहे, एक छोटी सी गलती आंसर गलत। सात से आठ सत्ते छप्पन, नहीं सात छंग बयालीस यानी सात बार में गया, सात से ये सात बार में गया, इससे ये ट्वेंटी नाइन पॉइंट वन हो गया। ये जो वैल्यू आएगी तो पंद्रह से भाग दोगे तो पंद्रह दूनी तीस, वो है नहीं, यानी दशमलव दो ये हो जाएगा, माइनस सात का गुणा कर लो, सात पना पैंतीस, तीन हासिल, सात या इक्कीस, तीन इक्कीस और तीन चौबीस, दो हासिल, आठ से छप्पन, दो अट्ठावन, और यहां दशमलव लग जाएगा। दोस्तों जो नीचे की वैल्यू को आप जोड़ रहे होंगे तो आप देखो आ, ये जीरो ऐसे लगा लो, ये जीरो ऐसे लगा लो, तो लास्ट में पांच आएगा ही आएगा।
चार में से दो गया, दो आया, और दो और एक तीन होता है, यहां तीन हो गया, और इधर भी जोड़ोगे तो 87 ही आएगा। कट के जो आंसर आया वो वन आया। कैसा लगा ये सॉल्यूशन, ईमानदारी से बताइए। याद रहे हम धीरे धीरे करके जो ये डेढ़ सौ क्वेश्चन है उन्हें हम जरूर करा देंगे, जिससे आप अभ्यास कर लें। और बाकी आपके कोर्स में थ्योरी में लेक्चर हमने दिए हुए हैं, बोलो मगर प्यार से, उनको भी पढ़िए और अपने आप को आप अच्छा बनाइए। तैंतीस के बाद चौंतीस नंबर, सावधान रहें, सतर्क रहें। प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में chsl के भर भर के क्वेश्चन आएंगे, आप आप देखिए कितने प्यार से होंगे वो भी। बहुत पेशेंस रखना है इस क्वेश्चन को करते समय। ऑफ ऑफ, यहां डिवीजन यानी खतरे से भरा हुआ है। पहली लाइन चुपचाप शांति से लिखो, एट डिवीजन में ही लिख दो ऐसे। नौ में से पांच गया, चार आया, बोलो हां। और देखो अंदर भी यहां डिवीजन लगा हुआ है, इसके बाद ब्रैकेट है, बिल्कुल सावधान रहिए। अब देखो चार ऐसे और टू ऑफ फोर यानी एट होता है, माइनस फिर है आठ ऐसे, नीचे आठ गुणे सोलह और फिर चार गुणे दो बटा आठ ऐसे। बिल्कुल सावधान रहें, सतर्क रहें। याद रहे ये छोटे छोटे क्वेश्चन जब एग्जाम में आते हैं तब खेला होता है। कहते हैं सर आया नहीं, आठ से ये गया एक बार, ये हो गया एक बटा दो। इस ग्रीन लाइन को पहले समझेंगे, एक बटा दो लिखा हुआ है, माइनस का एक बटा सोलह प्लस का एक लिखा, इसको यहीं सॉल्व कर लो, आगे मुद्दा ही नहीं रखो। ये आठ हुआ माइनस वन और ये सोलह हुआ, सोलह आठ होता है कितना, चौबीस में से एक गया तेईस बटा सोलह, यानी आठ डिवीजन में, ब्रैकेट में अभी चार है, डिवीजन में तेईस बटा सोलह, इस लाइन को लिख दिया है जिससे आपको समझ में आए। अभी भी पेशेंस रखो, या नहीं है तो पेशेंस तो फिर ऐसे लाओ, चार ऐसे डिवीजन में तो सोलह बटा तेईस ऐसे हो जाएगा। बिल्कुल सावधान रहिए। चार से ये दो बार में गया, ये चार से दो बार में और दो से ये आठ बार में, आठ बटा तेईस यानी ये तेईस बटा आठ आएगा, यही इसका आंसर होगा। चौंतीस का आंसर तेईस बटा आठ होगा। मोहब्बत से पढ़िए, हर एक चीज को सीखिए।
मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ बच्चे कहते हैं सर क्वेश्चन करने का टाइम दीजिए। अब आप भी लग जाइए जैसे हम लगे हुए हैं, बस ये देखो आंसर मैच कर रहा है कि नहीं, नहीं कर रहा तो उसको भी गोला बनाओ, दोबारा देखो, ठीक है। अब हम क्वेश्चन करने का टाइम वो आप कीजिए, अब Simplification Simplification है, करो मेरे साथ बैठ के और देखो आंसर मैच कर रहा है कि नहीं। देखो क्या किसी का आंसर आया, एक बच्चे का आया, कृष्ण कुमार का। बस पढ़ो मगर प्यार से। 34 के बाद 35 नंबर, माइनर सी मिस्टेक और आपके साथ खेला तो 20-20 करके पढ़ा देंगे, ये तो बड़ी बात है। क्योंकि कहीं ऐसा होता है ना, जब ज्यादा सेम पैटर्न लगाओ डिवीजन को माइनस ही दिखता है, दो बिंदियां गायब हो जाती हैं आंखों से, ये भी खतरे का है, समझे नहीं। देखो 4 ऐसे, 4 माइनस 3 क्या लिखा है, डिवीजन बटा 2, 4 माइनस 2 2 ही होगा, माइनस का 3 ऐसे, 4 गुणा 3 बटा 2 प्लस 4, ये लाइन मेन है। नीचे आओ, 4 प्लस 3 बटा 4, वो इंटू लगा है, यहां इंटू लगा है, ये भी ध्यान रखो। फिर 2 माइनस 4 जिसे समाज माइनस 2 कहेगा, फिर इंटू 4 है प्लस 3, यहां ऑफ लगा दिया है, दोनों नीचे आएंगे। कृष्ण कुमार बहुत अच्छे से सॉल्व करता है ये बच्चा, बहुत अच्छी बात। दोस्तों 2 से ये 2 गया, बड़ा पेशेंस है, यही मेरे साथ भी खेला होगा, ऐसा नहीं जो सोचो कि Prakash sir के साथ खेला नहीं होगा, होगा। ये 2 तिहाई 6 हो गया, 3 त्रिका 6 हो गया, 6 से ये माइनस का ये प्लस का गया, 4 दूना 8 मेरा अभी ऊपर से आया, ठीक है, समझ गए। अब इतना कट्टा पिट्टी नहीं कर रहा है। ये 4 से ये 4 गया, 3 से 3 गया, यहां पर पेशेंस रखो, ये 3 दूना 6 माइनस का हो गया, ये 4 है तो यानी माइनस का 2 हो गया और प्लस का 1/4, यानी 4 दूना 8, 8 में से 1 गया, माइनस का 7/4 नीचे आया, माइनस का 7/4 और 4 ऊपर गया, 8 चौका बत्तीस बटा सात माइनस का, ये आंसर आया। अब आपको बता दें, अगर मेरे से कोई गलती हो भी गई होगी तो भी आंसर मेरा यही आ रहा है, समझ गए। तो इतनी बारीकी से हमें करना पड़ेगा, हमें अपने सॉल्यूशन में बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा, बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा।
समझ गए प्यारे दोस्तों? चलिए पांच क्वेश्चन अभी और करेंगे धीरे से। अब देख रहे हैं, देख रहे हैं, खेला है खेला, सावधानी हटी खीर पूड़ी बटी, नहीं समझे, खेला हो जाएगा तुम्हारे साथ। खीर पूड़ी का मतलब शादी आदि करा देंगे घर वाले, हाँ गर्ल्स है तो सीधे बोलते हैं नहीं हुआ तो चलो शादी, बॉयज है तो लगे रहो। देखो देवताओं भर भर के डिवीजन है, तो यहां बिल्कुल सावधान रहना। खेला है नौ एक दस, दस बटा नौ, बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटा बीस, डिवीजन है, रिवर्स मारो अड़तीस बटा इक्कीस और माइनस का एक बटा तीन। अभी शांति से ब्रैकेट बंद कर लो, ज्यादा डिवीजन ना करना, ऐसे लिख दो, कुछ ज्यादा ही है ना। नौ दूनी अठारह, चार बाईस, बाईस बटा नौ, ये दोनों साथ रहेंगे, ये भी दिमाग में, पंद्रह सात बाईस, तो रिवर्स मारोगे तो बाईस नीचे आएगा, तीन नीचे आएगा और पंद्रह गुणा पांच ऊपर आएगा। फिर आ जाओ, ये दोनों साथ रहेंगे, ये भी ध्यान रखना। इन्हें एक बटा हम पच्चीस बोल सकते हैं, डिवीजन है तो रिवर्स मार रहा है, एक सौ पच्चीस हो गया, माइनस ऐसे पच्चीस, ये दोनों साथ रहेंगे, डिवीजन है तो रिवर्स मारेगा पच्चीस। बहुत सावधानी की जरूरत है। मासूम से दोस्तों कट्टा पिट्टी करते हैं, इक्कीस से इक्कीस गया, जीरो से जीरो गया, दो से ये उन्नीस बार गया और कुछ नजर नहीं आ रहा, नजर आ रहा है उन्नीस बटा नौ ही नजर आ रहा है, यानी ऊपर उन्नीस बटा नौ माइनस एक बटा तीन, यानी तीन यहां आएगा, यानी सोलह बटा नौ हो जाएगा। तीन यहां तो सोलह बटा नौ, ऊपर वाले को सॉल्व किया तो सोलह बटा नौ आया इसकी वैल्यू। इधर आओ, कट्टा पिट्टी बाईस से बाईस गया, तीन से ये पांच बार में गया और कुछ नहीं जा रहा, रिवर्स मारेगा, रिवर्स तो पच्चीस नीचे आएगा, नौ ऊपर जाएगा। बहुत सावधान हूं मैं, पांच में से एक गया चार, नौ में से नौ गया, सोलह बटा सौ आया, यानी दशमलव एक छह मेरा आंसर आया। पर कह रहा है आंसर किसके बीच आएगा, दशमलव एक छह ये इसके बीच नहीं हो सकता, इसके बीच लग रहा है, ये 1.1 से बड़ा है नहीं, यानी C is the right answer, दशमलव एक छह इसका आंसर है। ठोको लाइक बोलो हाँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे दोस्तों, the value of this one, the value of this one. कितना प्यारा प्यारा क्वेश्चन है, याद रहे ये दोनों साथ रहेंगे, ये दोनों साथ रहेंगे। डिवीजन जहां ज्यादा दिख जाए वहीं पेशेंस रखना, क्योंकि वो गलत कराने के लिए ही पूछे जा रहे हैं। पांच माइनस दो डिवीजन यानी एक बटा चार, और ये इंटू पांच, और ये आ जाएगा माइनस का वन, माइनस माइनस प्लस यानी ये छह हो गया, ये साथ में रहेगा ऐसे ब्रैकेट हो गया। फिर पांच गुणे चार ऐसे डिवीजन, तो दो गुणा चार ऐसे आया। नीचे आ जाओ, चार प्लस चार ये दोनों साथ में रहेंगे, आठ गुणे दो, ऊपर आठ में से पांच गया तीन गुणा दो डिवीजन एक बटा तीन माइनस आठ गुणे दो गुणा आठ। आप विश्वास नहीं मानोगे, बड़ा सा बड़ा टीचर Simplification का क्वेश्चन गलत कर देता है। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? मैंने ये नहीं कहा गलत कर देता है, ज्यादा जब लगाता है और बहुत कुछ माइनर माइनर सी मिस्टेक हो जाती है, हमसे हो जाती है, दूसरे के क्या बात कर रहे हैं, वही चीज बता रहा हूं, क्योंकि माइनर माइनर सी मिस्टेक होती है Simplification. अब ये देखो चार बटा आठ को एक बटा दो बोलते हैं, इसे भी एक बटा दो। हैप्पी बर्थडे, नीचे से तो चार ही प्राप्त हुआ, ऊपर आ जाओ, दो से ये दो बार, दो से ये तीन बार, पांच में से तीन गया दो हुआ, और ये पांच बटा दो ढाई हुआ, यानी साढ़े चार ऊपर हुआ। साढ़े चार को ये समाज नौ बटा दो बोलता है, यानी नौ बटा आठ आंसर आएगा, नौ बटा आठ इसका आंसर आएगा। Right answer of this question nine by eight हो जाएगा। प्यारे दोस्तों ये Simplification के क्वेश्चन है, टीसीएस कंपनी सभी को देती है प्रसाद में ऐसे क्वेश्चन, ठीक है, Simplification के क्वेश्चन याद रहे, पेपर को बर्बाद करने के लिए क्वेश्चंस होते हैं, बड़े पेशेंस सॉल्व करो, किसी का कोई रूल काम नहीं आता, सिर्फ पेशेंस काम आता है। पहले छोटी सी बात को समझो, ये दोनों साथ में रहेंगे, यहां खेला होगा तो ये खेला आप समझ सकते हो, ये दुनिया भर के जो रूल हम लोग पढ़ते हैं वो वाले खेले से हट जाता। तीन दूना छह एक सात, ये सात बटा तीन हो गया, ऊपर हो गया तीन बटा सात, मेरी बात समझो, सात तीन दस, सात तीन दस तो सात ऊपर गया, नीचे दस आया, चालीस में से चौदह गया, चालीस में से चौदह तो दस बटा छब्बीस बचता है। तो ये चीज आप सॉल्व कर लेना, ये जो हमने कर दिया है ये चीज, इसकी वैल्यू पांच बटा तेरह हो जाएगी। ये आप बैठ के करो मेरे भाई, देखो कर तो हमने दिया ही है, और तेरह इसमें गया, पांच कम, आठ बटा तेरह हमने इस पूरे को सॉल्व कर दिया, आठ बटा तेरह। हाँ मेरे भाई आठ बटा तेरह हमने इसको, नहीं नहीं दया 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 लो अभी गलत हो जाता, हाँ आठ बटा तेरह सही है। पड़ोस में क्या है, इंटू पंद्रह बटा सोलह, डिवीजन लगा है तो आप समझ गए होंगे कि तीन ऊपर जाएगा, चार ऊपर जाएगा, दो नीचे, चार दूना आठ एक नौ नीचे आएगा, माइनस तीन प्लस चार ऐसे, तीन का क्यूब सत्ताईस, चार का चौसठ। बहुत पेशेंस की जरूरत है, समझे नहीं, बहुत गलत होते हैं भैया, क्या बताएं। आठ चौका बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस, तीन त्रिका तीन से पंजा, यानी पांच बटा तेरह ये आ गया। ऊपर सात है, सात चार ग्यारह, छह दो आठ एक नौ, तेरह सत्ते इक्यानवे, चार बटा तेरह आंसर। कैसा लग रहा है ये क्वेश्चन सभी लोग बताइए। चार बटा तेरह इसका आंसर आएगा। बोलो बोलो टिल टिल, चार बटा तेरह इसका आंसर हो जाएगा। Next question, what is the value of this one. कितना पेशेंस रखना पड़ेगा। पॉइंट जीरो एट परसेंटेज मतलब नीचे hundred, point zero zero eight percentage मतलब नीचे हंड्रेड और एट होल पावर वन बाई नाइन। मेरे प्यारे देशवासियों, सौ से जब भाग दोगे तो पॉइंट, अब ये दोनों से भाग दे दो तो जीरो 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 इस वाले को हम लिखेंगे, ठीक है, एट ऐसे, ये चीज यहां ले आए, इसमें इससे भाग दीजिए, बाकी को वैसे चिपका दो। अब एक चीज देखो, दो का क्यूब ये है, दो का क्यूब, दो का क्यूब, दो का क्यूब, तो बाहर तो दो ही आएगा, क्योंकि दो का क्यूब, दो का क्यूब, दो का क्यूब पांच सौ बारह, यानी दो की पावर नौ, नौ से नौ गया, दशमलव के बाद चार दो छह तीन नौ, यानी बाहर आएगा तो एक, क्योंकि वन बाई नाइन है, पॉइंट टू आंसर आएगा। सावधान रहें, सतर्क रहें। चालीस नंबर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन बस यही और करेंगे, कुछ नहीं है पेशेंस है, कुछ नहीं है पेशेंस है। जैसे पहले पांच लिखा है तो पांच ऐसे लिखो।
पांच प्लस आठ ऐसे आएगा, माइनस ब्रैकेट में गए चार ऐसे लिख दिया, चार दूना आठ में से चार गया यानी दो ही आएगा, माइनस दो से दो गया एक बटा चार आएगा। दोस्तों यहां देखा जाए आठ पांच तेरह ऐसे हो गया, यहां खेल लो ज्यादा है तेरह ऐसे माइनस बार लिखा है, छह चौक चौबीस, चौबीस में से एक गया तेईस बटा चार, छह चौक चौबीस में से और तेरह चौकू बावन, बावन में से तेईस गया बटा चार, नौ ऐसे उनतीस बटा चार, यानी इस पूरे को सॉल्व किया तो पांच ऐसे रहेगा, डिवीजन से रिवर्स चला जाएगा तो चार ऊपर हो जाएगा और उनतीस नीचे हो जाएगा, यानी बीस बटा उनतीस इसका आंसर आएगा। The right answer of this question बीस बटा उनतीस हो जाएगा। बोलो हाँ। प्यार से सीखिए और अच्छे से जानिए।